दिली मेटरो में ब्रा और मिनी स्कुर्ट पहन कर यात्रा करने वाली रिदम चनना इन दिनों चर्चा में हैं है रिदम का विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वो पंजाब के फतेगर साहिव शेहर की रहने रिदम का कहना है कि वो रूडी बाधी परिवार से आती हैं जहां उन्हें वो सब करने की आजादी नहीं है जो वो करना चाहती हैं इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो अपने मन की करेंगी आपको बता दे रिदम ऐसे आउटफिट में कई महीनों से ट्रावल कर रही है 19 वर्षे रिदम चनना एक्टिंग स्कूल में एक कोर्स कर रही है और वो मौडल बनना चाहती है वही बात अगर रिदम चनना के इंस्टाग्राम अकाउंट की करे तो अतरंगी कपडों की फोटोस से उनका अकाउंट भरा पड़ा है कपडों के कारण लोग रिदम के तुलना और फी जावेद से भी कर रहे हैं वीडियो सामने आने के बाद उनके कपडों को लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं सोशल मीडिया पर यूजर्स रिदम के खलाफ कारवाई की मांग भी कर रहे हैं आपको बता दे है अशलीलता के मामले में पहले भी कई लोगों के खलाफ मुकद में दर्ज हो चुके हैं इन में से कई हाई प्रोफाइल लोग भी शामिल हैं एक्टर अन्वीर सिंग के न्यूड फोटो शूट सोशल मीडिया पर वाइरल होने के बाद उनके खलाफ भी F.I.R. दर्ज की गई वही मॉडल मिलिंग सोमन ने भी समंदर किनारे नगन होकर दोड़ते तस्वीर शेयर की थी सोमन के खिलाफ भी 1995 में न्यूड फोटो शूट के कारण मामला दर्ज हुआ था जो की साल 2009 में खत्म हो गया उर्फी जावेद के खिलाफ भी शिकायत दर्ज हुई और अब रिदम चन्ना के मामले में आपराधिक कानून और दिल्ली मेट्रोरेल कॉर्पोरेशन के नियमों के तहत कारवाई हो सकती है ब्यूरो रिपोर्ट नीशन बन